हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे section 31A of Arbitration and Conciliation Act. अब ये जो सेक्शन है ये क्यों इंट्रोड्यूस किया गया? ये सेक्शन इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया ये देखने के लिए कि किस तरीके से कौन सी पार्टी जो इन्वॉल्व होगी वो कॉस्ट पे करेगी, यानी कि जो भी पार्टीज आर्बिट्रेशन के अंदर इन्वॉल्व है उनमें से कौन सी पार्टी कॉस्ट पे करेगी, उसके लिए सेक्शन 31A जो है वो हमें हेल्प करता है। तो ये सेक्शन क्या बोलता है, अगर हम इसको रीड करते हैं तो बेसिकली क्या हमें प्रोवाइड करता है कि जो आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स हैं या फिर कोई और प्रोसीडिंग्स होती हैं इस एक्ट के अंदर, यानी कि जो आपकी आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग चल रही है इसके अलावा अगर और कोई प्रोसीडिंग हो रही है इस एक्ट के हिसाब से जो कि आर्बिट्रेशन से रिलेटेड है, तो वहाँ पे दोनों को ही पावर दी गई है, चाहे कोर्ट हो चाहे आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो कोर्ट के पास होती है इस एक्ट के रिगार्डिंग आर्बिट्रेशन की, तो यहाँ पे दोनों को ही पावर है, चाहे कोर्ट हो या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल हो, कि वो क्या कर सकती है, उनके पास ये डिस्क्रिशन होती है डिटरमाइन करने की। क्या डिटरमाइन करने की? कि कॉस्ट किसके थ्रू पेबल होगी, whether cost are payable by one party to another, कि भाई क्या एक पार्टी को दूसरी पार्टी को कॉस्ट देनी होगी, ठीक है, ये डिटरमाइन करने की पावर कोर्ट और ट्रिब्यूनल के पास है, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के पास। दूसरा, अगर करनी है तो कितना अमाउंट पे करना होगा कॉस्ट का और कब ये कॉस्ट पे करनी होगी। तो ये तीनों चीज़ों की पावर किसके पास है, कोर्ट और ट्रिब्यूनल के पास है डिटरमाइन करने की, कि अगर आर्बिट्रेशन के रिगार्डिंग कोई भी खर्चा होता है आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग के रिगार्डिंग या इस एक्ट के रिगार्डिंग जो कि आर्बिट्रेशन से रिलेटेड है, कोई और चीज़ होती है, कोई प्रोविजंस को यूज़ करते हो आप आर्बिट्रेशन एक्ट के, तो कोई भी अगर खर्चा होता है तो कौन सी पार्टी किसको कितनी कॉस्ट पे करेगी, ये कौन डिटरमाइन कर सकता है, कोर्ट या आर्बिट्रल आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल डिटरमाइन कर सकती है, उनके पास ये डिस्क्रिशन होती है। यहाँ पे कॉस्ट का मतलब क्या बोला, रीजनेबल कॉस्ट। ऐसा नहीं है कि एग्जाम्पलरी कॉस्ट यहाँ पे लगा दी जाएगी, रीजनेबल कॉस्ट लगाई जाएगी। रीजनेबल कॉस्ट का मतलब क्या है कि भाई एक ऐसी कॉस्ट जो कि नॉर्मली लगाई जाती इस इस सिचुएशन के अंदर, जैसे कि आ, क्या फीस और एक्सपेंसेस होंगे आर्बिट्रेटर के, कोर्ट के या विटनेसेस के, तो वो सारे खर्चे किसके ऊपर आएंगे, ये कोर्ट और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल डिटरमाइन करेगी। लीगल फीस एंड एक्सपेंसेस जितने होंगे वो कितने होंगे, किसको पे करने होंगे। ऐसे ही एडमिनिस्ट्रेशन फीस जो है, जो भी सुपरवाइज करेगा आर्बिट्रेशन को, उसका जो खर्चा है, इसके अलावा कोई और खर्चे जो भी आर्बिट्रेशन या कोर्ट प्रोसीडिंग के अंदर आर्बिट्रल अवार्ड के रिगार्डिंग लगे हैं, तो उसको डिटरमाइन करने की पावर किसके पास है, कोर्ट और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के पास है। ये चीज़ हमें सेक्शन 31A सबसेक्शन 1 के अंदर बोल दी गई। फिर सबसेक्शन 2 क्या बोलता है सेक्शन 31A का, कि अगर कोर्ट कोर्ट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल डिसाइड करता है कि जो कॉस्ट है उसको पे करने के लिए, तो जनरल रूल क्या बोलता है कि जनरली जो ट्रिब्यूनल है या कोर्ट है वो क्या करेगा, जनरली वो ये बोलेगा कि जो भी अनसक्सेसफुल पार्टी है, यानी कि जिसकी फेवर में आर्बिट्रल अवार्ड नहीं आया है, उस पार्टी को कॉस्ट पे करनी होगी जिसके फेवर में आर्बिट्रल अवार्ड आया है उसको। तो ये जनरल रूल है that unsuccessful party will be order to pay the cost to the successful party.
लेकिन साथ ही साथ क्या हो सकता है कि ज़रूरी नहीं है कि आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या कोर्ट ऐसा ही करे, जनरल रूल को फॉलो करे। वो ये भी कर सकता है कि हो सकता है कि वो कुछ इस तरीके की चीज़ बोल दे कि इतनी कॉस्ट जो है जिसके फेवर में आर्बिट्रल अवार्ड आया उसको अनसक्सेसफुल पार्टी को पे करना है। लेकिन अगर आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या कोर्ट इस तरीके की चीज़ करेगी तो वहाँ पे आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या कोर्ट को उसके लिए रीज़न देना पड़ेगा और वो रीज़न भी राइटिंग के अंदर देना पड़ेगा कि क्यों इस तरीके का ऑर्डर आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या कोर्ट ने किया है। तो ये चीज़ हमें सेक्शन 31 ए सबसेक्शन 2 के अंदर बताई गई। फिर अगर हम सेक्शन 31 ए सबसेक्शन 3 के ऊपर आते हैं तो वहाँ पे क्या बोलता है कि जब कॉस्ट को डिटरमाइन किया जाएगा कोर्ट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के थ्रू तो shall have regard to all the circumstances. तो वहाँ पे कोर्ट और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल को बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है, उसके बाद डिटरमाइन करनी है कि कॉस्ट किस तरीके से कौन किसको कितनी कॉस्ट पे करेगा। तो वहाँ पे कोर्ट और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल को ये देखना है कि जो पार्टी थी उनका कंडक्ट कैसा था, कि कौन सी पार्टी जो थी बहुत ज़्यादा डिले करना चाह रही थी इसको, या कौन सी पार्टी जल्द से जल्द चीज़ों को करना चाह रही थी, या कौन सी पार्टी का कैसा कंडक्ट था आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के प्रति, एक दूसरे के प्रति। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे देखी जाएंगी। Whether a party has succeeded partly in the case की क्या ऐसा तो नहीं है कि कुछ चीज़ जो है अनसक्सेसफुल पार्टी के फेवर में भी आ रखी है। Whether the party had made frivolous counter claim leading to delay in the disposal of arbitral proceeding की कौन सी पार्टी ने फ्रिवलेस काउंटर क्लेम किया, झूठा काउंटर क्लेम किया जिससे कि आर्बिट्रल प्रोसीडिंग जो है लंबी चल जाए, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। Whether any reasonable offer to settle the dispute is made by a party and refused by the other party, कि भी एक पार्टी ने रीजनेबल ऑफर दिया दूसरी पार्टी को कि हम ये चीज़ कर लेते हैं, जो कि आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल को लगता है कि बहुत सही ऑफर दिया था, बट दूसरी पार्टी ने उसको रिजेक्ट कर दिया। तो इन सारी चीज़ों को माइंड में रखना है कोर्ट को, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल को, जब भी कॉस्ट को डिटरमाइन किया जाएगा उस वक्त, क्योंकि जनरली क्या होगा कि अनसक्सेसफुल पार्टी सक्सेसफुल पार्टी को कॉस्ट पे करेगी, तो यहाँ पे उनका कंडक्ट देखा जाएगा कि वो क्या क्या चीज़ें उन्होंने की थी, उस हिसाब से यहाँ पे कॉस्ट जो है वो डिटरमाइन की जाएगी कोर्ट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के थ्रू। फिर सेक्शन 31 ए सबसेक्शन 4 क्या बोलता है कि जो कोर्ट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है may make an order under this section including the order that a party shall pay, कि साथ ही साथ ये ऑर्डर भी कर सकते हैं कि भाई a portion of another party cost की दूसरे की कुछ पोर्शन की कॉस्ट जो है आपको पे करनी पड़ेगी, मतलब दूसरी पार्टी को पे करनी पड़ेगी। इस तरीके के ऑर्डर्स भी कोर्ट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल कर सकता है। A stated amount in respect of another, another party's cost, ये सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगी। कॉस्ट फ्रॉम, uh, फ्रॉम और until a certain date only, कि भाई जो कॉस्ट है सिर्फ इतनी डेट से ही इतनी डेट तक की आपको पे करनी होगी। Cost incurred before proceeding है बिगन, की कितनी पहले खर्चा हुआ कॉस्ट का, तो वो कितनी है, कौन पे करेगा प्रोसीडिंग स्टार्ट होने से पहले की जो कॉस्ट थी, जो स्टेप्स लेने में जो खर्चा आया, relating to only a distinct part of the proceeding, की इतना जो ये वाला पार्ट हमने पूरी प्रोसीडिंग में किया अलग से, इसके लिए इतना खर्चा अलग से आया और इसके लिए ये वाली पार्टी रिस्पॉन्सिबल थी तो उसकी कॉस्ट इसके ऊपर जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कोर्ट या ट्रिब्यूनल डिटरमाइन कर सकता है। Interest on cost from until a certain date की कि क्या इंटरेस्ट पे करना है, क्या चीज़ें करनी है, ये सारी चीज़ें करने की पावर आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या कोर्ट के पास है।
Section 31A subsection 4 के हिसाब से। और 31A 5 ज़्यादा कुछ नहीं बोलता, सिर्फ इतना बोलता है that agreement which has effect that a party to pay the whole और पार्ट ऑफ द कॉस्ट, कि भाई हमने एक एग्रीमेंट किया जिसके अंदर हमने ये बोला कि ये वाली पर्टिकुलर पार्टी जो है ना उसकी कॉस्ट या उसका कुछ पूरी कॉस्ट या कुछ पार्ट ऑफ द कॉस्ट पे करेगी, तो ये जो चीज़ है ये कब होनी चाहिए, of the arbitration in any event shall be only valid, ये कब वैलिड होगी, if such agreement is made after the dispute in question has arisen, कि जब डिस्प्यूट इन क्वेश्चन जो अराइज हो गया उसके बाद अगर आप इस तरीके के एग्रीमेंट कर रहे हो तभी वो वैलिड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अदरवाइज नॉर्मल तरीके से फीस को डिटरमाइन किया जाएगा, कॉस्ट को डिटरमाइन किया जाएगा। तो ये सेक्शन 31A है जो कि हमें रेजीम ऑफ द कॉस्ट के बारे में, रूल ऑफ द कॉस्ट के बारे में बताता है किस तरीके से कौन सी पार्टी कॉस्ट पे करेगी और कैसे वो कॉस्ट डिटरमाइन की जाएगी। सो आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this video.